एज अ बिगिनर आप बहुत सारे सॉन्ग सीखते हैं, अलग अलग सोर्सेस हैं, ऑनलाइन नोटेशंस हैं, आपके भाई, आपके टीचर्स, आपके दोस्त आपको ढेर सारे सॉन्ग सिखा सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उनके बल पे आप एक अच्छा keyboardist, pianist, musician बन सकते हैं। सो, आज मैं आपके साथ ऐसे तीन कॉमन मिस्टेक्स के बारे में बात करूंगा जो ऑलमोस्ट हर बिगिनर करता है। शायद आप भी उनमें से कोई मिस्टेक्स करते होंगे। अगर आप वो मिस्टेक्स करते हैं तो आपको उन्हें अवॉइड करने हैं और अपने आप को जल्दी डेवलप होते पाएंगे आप। सबसे पहली चीज़, आप जो सॉन्ग बजाना चाहते हैं, जो सॉन्ग सीखना चाहते हैं, उसे आप बहुत बार सुनते नहीं हैं। आप बस उसे एक दो बार सुनते हैं, आपको वो पसंद आता है और आप इच्छा रखते हैं मुझे ये सॉन्ग बजाने आना चाहिए। या अगर आपको आपके टीचर बोलते हैं कि ये सॉन्ग हमें अब सीखना है, तो आप जो नोटेशंस टीचर से मिलते हैं उन्हीं के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं और उन सॉन्ग्स को उस तरह से बजाने सीखते हैं। ये इनसफिशिएंट है। आपको अगर किसी भी सॉन्ग को बजाना सीखना है तो सबसे पहले उस सॉन्ग को बहुत बार सुनिए। जब आपको अपना अटेंशन किसी चीज़ के लिए देना ज़रूरी नहीं होता, जैसे कि मान लो अगर आप घर में सिर्फ बैठे हैं, रिलैक्स कर रहे हैं, तो टीवी देखने के बजाय या वेब सीरीज़ देखने की बजाय आप उस गाने को सुनिए, दस बार सुनिए, पचास बार सुनिए, रोज़ सुनिए। और जितनी बार आप उसे सुनते हैं उतनी बार आप उस सॉन्ग के डिटेल्स अनजाने में अपने जहन में डालते हैं। <clears throat> और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आप अगर बाई ईयर बजाने वाले हैं या अगर आपको टीचर ने नोटेशंस दिए हैं तो आप जो कुछ बजाएंगे उसको आप हमेशा अपने दिल में वो जो फ्रेजेस हैं उस सॉन्ग की उनसे कंपेयर करेंगे और आप जब उसे सीखेंगे तब सबसे ज़्यादा एंजॉयमेंट और सबसे बड़ी अचीवमेंट तब होगी जब आप अपने दिल में जो फ्रेजेस बैठे हैं उनके साथ कंपेयर करेंगे और आप पाएंगे कि हाँ, मैंने उसी तरह बजाया जिस तरह से वो सॉन्ग मेरे दिल में है। जैसे चाहे जो तुम्हें पूरे दिल से, ये मेरे दिल में अगर बैठा है तो जब मैं इसे बजाऊंगा इससे मैं मेल खा रहा हूँ जो मैं बजा रहा हूँ और जो मेरे दिल में है। तो मैं सबसे पहले अगर मैं कोई मिस्टेक करता हूँ तो अपने आप मैं बताता हूँ कि मैं मिस्टेक कर रहा हूँ और मैं इम्प्रूव करूँगा। लेकिन अदरवाइज़ क्या होगा, उस सॉन्ग जिस तरह से आप इंस्ट्रक्शंस ले रहे हैं उसी तरह से आप बजाएंगे, you will not enjoy. तो ये अपने साथ नहीं होने देना। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़, आपका practice टाइम। Practice के दौरान आपके अराउंड जो environment होता है वो हमेशा फिक्स होता है।
आप किसी भी सॉन्ग को सीखते हैं। अब अगर आपको उस सॉन्ग को कहीं पेश करना है, जैसे आपके कॉलेज में, आपके ऑफिस में अगर आपको उसे पेश करना है, तो जो environment आप रेगुलर प्रैक्टिस के दौरान पाते हो, वो environment आपको उस फंक्शन के वक्त, उस परफॉर्मेंस के वक्त नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि बहुत सारे आपके चाहने वाले हैं, वो चीयर कर रहे हैं, आपको शाउट कर रहे हैं, साउंड सिस्टम में कोई प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, मे बी आपको आपकी खुद की कीबोर्ड की आवाज़ उतनी अच्छी तरह से नहीं आती है जितनी घर में आती है, तो ये प्रॉब्लम्स आने ही वाले हैं। तो अगर आप किसी भी सॉन्ग को बजाना जब सीख रहे हैं, तब कोशिश करिए कम से कम उसको बजाने का टाइम आप बदल सकते हैं, सीटिंग पोजीशन आप बदल सकते हैं। कहीं मे बी आप जब यूजुअली, हाँ सबसे इम्पोर्टेंट, घर पे मेहमान आते हैं आप बजाते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि मेहमान है, बहुत शोर है। शोर है तो बजाइए। मेहमान आपका आपकी सुन रहे हैं तब बजाइए, मेहमान जब आपकी नहीं सुन रहे और आप आपस में बातें कर रहे हैं तब भी बजाइए। मेक श्योर कि हर एक अलग अलग environment में जो कल नहीं था उसमें आप उस सॉन्ग को उसी तरह से बजा पाते हैं क्या? आपको बजाने आना चाहिए। तो डिफरेंट डिफरेंट एनवायरनमेंट्स में अगर आपने उस सॉन्ग को ट्राई नहीं किया है तो आप दिक्कत में आ सकते हैं जब आपको परफॉर्म करना है, because आपको पता नहीं है वहाँ पे किस तरह का environment आप जब बजा रहे हैं तब होने वाला है। इसमें यह भी हो सकता है कि आपको, आपके पास पाँच मिनट्स हैं सिर्फ आज प्रैक्टिस के लिए, तो आप ये कर सकते हैं कि उन पाँच मिनट में स्टार्ट टू एंड उस सॉन्ग को आपको बजाना है, आपको उसे सही बजाना है और नो मिस्टेक्स अलाउड, और ये आपका परफॉर्मेंस टाइम है। आपके पास सिर्फ पाँच मिनट है। शायद ये हो सकता है आप ऑफिस से घर पे आए हैं, मान लो आपके पास उतनी एनर्जी नहीं है, ट्राई कीजिए कम से कम एक बार उस सॉन्ग को बजाने का। ये थोड़ा सा वियर्ड लगता है नो, लेकिन इससे अलग-अलग एनर्जी लेवल्स पे भी आप उस सॉन्ग को किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं वो आप खुद देखेंगे। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, आपने किसी भी सॉन्ग को प्ले किया बहुत अच्छी तरह से, आपने अपना टारगेट जब कंप्लीट किया तब आप क्या करते हैं, आप दूसरे सॉन्ग के ऊपर जाते हैं। लेकिन जब आप दूसरे सॉन्ग के ऊपर जाते हैं तो एक चीज़ याद नहीं रखते, आप पहले प्रिपेयर किए हुए सॉन्ग को भूल जाते हैं, उसे बाजू में रख देते हैं। और फिर एक महीने बाद जब आपको याद आता है, हाँ मैंने एक महीने पहले उस सॉन्ग को बहुत अच्छी तरह से प्रिपेयर किया है, आज जब बजाने बैठेंगे आप उस तरह से उस सॉन्ग को शायद नहीं बजा पाएंगे। क्योंकि ये होता है कि आप बिगिनिंग लेवल पे हैं, आपका पूरा ध्यान अभी एट प्रेजेंट आप जिस सॉन्ग को सीख रहे हैं उसके ऊपर है, तो आपकी मेमोरी से वो पहले वाला सॉन्ग निकल जाएगा। शायद आपने कोई स्पेसिफिक ट्रिक्स यूज़ की होंगी उस सॉन्ग के लिए, वो आप भूल गए इसलिए मिस्टेक्स की, या स्पेसिफिक कॉर्ड्स हैं, स्पेसिफिक कॉर्ड प्रोग्रेशन है, या जो कुछ भी है वो आप भूल गए। तो ये अपने साथ कभी होने ना देना, नहीं तो क्या होगा, एक साल में आप कहेंगे मैंने पचास सॉन्ग्स सीखे, लेकिन पचास सॉन्ग्स में से आज एक साल बाद आप सिर्फ उसके दस सॉन्ग्स ही याद रख सकते हैं, बाकी सॉन्ग्स भूल गए।
ये नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं हम? तो आपका अगर रोज़ प्रैक्टिस का टाइम एज अ बिगिनर अगर आप हाफ एन आवर प्रैक्टिस करते हैं, कोई बात नहीं, उस आधे घंटे में आपको लास्ट के दस मिनट या पहले दस मिनट प्रीवियस सॉन्ग्स के लिए देने हैं। आप जस्ट चेक कर सकते हैं कि आपका वो फ्लो उस सॉन्ग को बजाने का, ट्रिक्स जो जहाँ पे मुझे अलर्ट रहना है बजाते वक्त, वो मैं याद रख के आज भी उस सॉन्ग को बजा पा रहा हूँ कि नहीं। ये एक चीज़ आप कर सकते हैं। और एक चीज़ हो सकती है, आप किसी भी सॉन्ग को अलग अलग स्केल्स पे बजाना ट्राई कर सकते हैं, जैसे सी पे, ये तो ठीक है। इसी चीज़ को क्या आप ट्राई कर सकते हैं ई फ्लैट मेजर स्केल पे? शुरुआत में आप नहीं उसे उतना इजीली बजा पाएंगे जितना सी मेजर पे बजाया। कोई बात नहीं, हमें उसी कंफर्ट जोन के बाहर आना है। कल हो ना हो, सी मेजर स्केल पे तो हम बजाते हैं यूजुअली। अब हम ट्राई कर सकते हैं उसी सॉन्ग को किसी अलग स्केल पे, जैसे कि ई फ्लैट। अगर आपको लगता है आप मिस्टेक कर रहे हैं तो आपको धीरे से बजाना है, क्योंकि आपने जिस कंफर्ट से उस सॉन्ग को बजाया उस कंफर्ट में अलग स्केल पे नहीं बजा पाएंगे। कोई बात नहीं, give ten minutes, five minutes for that thing. अगर आपने उस सॉन्ग को सा रे ग म ये इस फॉर्म में सीखा है तो आपको सा नि सा नि सा नि सा ग रे सा नी ध नी, सो इस तरह से नोटेशंस तो अवेलेबल हैं आपके पास, तो आपको बस खाली स्केल चेंज करनी है और उसमें उस सारे गमा को बिठाना है। अगर आपने सारे गमा फॉर्म में उस सॉन्ग को नहीं सीखा है, C D E F G में सीखा है, तो कोशिश कीजिए उस सॉन्ग को से बाय ईयर किसी अलग स्केल पे अगर आप बजा सकते हैं, जैसे कि गाइए उसको किसी अलग पिच में और कोशिश कीजिए उन पिचेस को क्या आप अपनी कीबोर्ड के ऊपर कीज़ के ज़रिए पिच प्रोड्यूस कर पा रहे हैं कि नहीं। अगर आपसे इनमें से कोई भी एक मिस्टेक होती है तो आप उन्हें दूर करने की कोशिश कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिए। एंटरटेनमेंट ट्रिक्स, गाइडेंस, इन सबसे भरा है चैनल है, तो आपको ज़रूर फ़ायदा देगा। सब्सक्राइब करेंगे तो आपके पास मेरे वीडियोस जल्दी पहुंचेंगे। सो म्यूज़िक प्रैक्टिस करते रहिए। All the best.